आलो फ्रेंड्स में हुँ सी में एसेस पानि कोस्ट अकांट अनि प्रक्रेश आज आम डिसकस करेंगे रिस्ट चेंजेस इन जीएस्ट से फार्स जन्वारी 2022 से इम्पोर्टन चेंजस आये जीएस्ट में उसका वरी में वन बैवन डिसकस करेंगे पहला ITC. 1st January 2022 का बात, GSTR 2B में जितना अमाउंट अफियर होगा, टैक्सपेर उतना ही ITC क्लेम कर सकता है. January 2022 से पहले, जो अमाउंट GSTR 2B में आता था, in addition to that 5% एक्स्ट्रा ITC टैक्सपेर क्लेम कर सकता था. अगर कोई invoice missing है, GSTR 2B में अफियर नहीं हो रहा है, तो up to maximum 5% एक्स्ट्रा ITC क्लेम कर सकता था, टैक्सपेर. लेकिन 1st January 2022 का बात, GSTR 2B में जितना आएगा अमाउंट, उतना ही ITC क्लेम करना पड़ेगा. Rule 36, sub-rule 4, change हो गया, amendment हो गया, वो applicability 1st January 2022 से है. तो जन्वरी 2022 का बात, GSTR 2B में जो आएगा, ITC उतना ही मिलेगा. Second, GSTR 1, GSTR 1 return, अगर कोई भी taxpayer, GSTR 3B एक महिने के लिए भी file नहीं किया है, pending है कोई taxpayer का 1 month के लिए GSTR 3B return pending है, तो system GSTR 1 file करने के लिए allow नहीं करेगा. पहले जन्वरी 2022 से पहले ये provision था 2 months, तो rule 59, sub-rule 6, clause A में amendment आ गया है. 1st January 2022 से अगर 1 month का default आता है किसी का कोई GSTR 3B return file नहीं किया है, वो case में taxpayer GSTR 1 file नहीं कर सकता है. Suppose कोई एक taxpayer GSTR 3B December 2021 का file नहीं किया है, तो जब वो taxpayer GSTR 1 January 2022 का file करेगा, say on due date 10th February 2022 को, तो system वो file करने नहीं देगा, वो block कर देगा, तो GSTR 3B file करने का बाद ही allow करेगा. पहले ये दो महिने का default था, दो महिने का default था, दो महिने से एक महिने कर दिया गया है, reduce कर दिया गया है, from 1st January 2022. GSTR 3B में एक upcoming facility आ रहा है, recently बहुत आ रहा है, ये बारी में advisory दिया गया है GSTR, website में आया है 8 January 2022 को, वो क्या है इना auto population of interest, अभी जो GSTR 3B में auto population of interest होगा, interest automatically calculate करेगा system, वो जो calculate करेगा system interest, उसको बाद में taxpayer को देना पड़ेगा, जैसे कि अभी हम जब GSTR 3B return फाइल करते हैं, table 3.1 में हम tax liability details देते हैं, वो एक हम लंसम देते हैं, से कोई December 2021 का GSTR 3B फाइल कर रहा है, उसका जो tax liability दे रहा है, वो जो tax liability स्रिफ December 2021 का है, या उसमें से कुछ October का भी है, या उससे पहले September का है, वो अभी GSTR 3B में कहीं mention नहीं कर रहे हैं, एक लंसम figure दे रहे, तो जब upcoming जो facility आ रहा है GSTR 3B में, इसमें ये जो tax liability का break-up देना पड़ेगा, tax liability break-up, तो ये जो tax liability कोणसा कोणसा period का है, वो details देना पड़ेगा, वो details देने से system automatic calculate करेगा interest, अगर कोई taxpayer, ये जो tax liability break-up का जो facility है, उसको ignore करता है, तो system treat करेगा, ये जो tax liability, वो ही period के लिए है, तो अगर December का कोई file कर रहा है return, वो tax liability break-up नहीं दिया, तो system assume करेगा, ये जो tax liability related to December only, कोई पुराना period का इसमें नहीं है, तो tax liability देने से system automatically calculate करेगा, और जब January, वो ही taxpayer, जब January 2022 में, January 2022 का वो GSTR3 भी file करेगा, इंट्रेस्ट automatically calculate होके उसका GSTR3 भी में table 5.1 में आ जाएगा, तब उसका हिसाब से taxpayer को interest payment करना पड़ेगा, अगर इसमें और इनिस्याली एक और प्रविजन दिया गया है, टैक्सपेर के लिए, टैक्सपेर वो जो interest liability आएगा table 5.1 में, उसको manually भी change कर सकता है, इनिस्याल पिरेड के लिए दिया गया है, हो सकता है, आगे इसको हटाया जा सकता है, लेकिन इनिस्याली ये प्रविजन दिया गया है, टैक्सपेर अगर चाहे तो manually भी, जो भी interest system calculate कर रहा है, उसको change कर सकता है, अगर वो इसे manually change करता है, क्या return file कर पाएगा taxpayer, अभी के लिए फर्दी timing, टैक्सपेर अगर manually भी change करता है interest, तब भी वो file कर सकता है GSTR3V return, लेकिन उसके लिए एक error message आएगा, बट टैक्सपेर return file कर सकता है, GSTR3V return file कर सकता है, जब GSTR3V return का वो download करेगा, अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया है, प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, झाल सकता है भरी नचराँ वीडियो किजिए्वाच्ब य यूजरते हैं सकता है देल हो में हम गझो काहब कीज़ को